हेलो एवरीवन, मेरा नाम है हितेश पांडे और ये एक पर्सनैलिटीज़ वीडियो की सीरीज़ है जिसमें हर एक पर्सनैलिटी पे मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I request everyone कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। आप इस चैनल पे यूपीएससी रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी पढ़ सकते हैं जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है। ये सारा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो जो भी सीरियस यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं वो वाइस सर को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं on WhatsApp 7200681675 test series और फाउंडेशनल वीडियोस के लिए। आज हम लोग धीरूभाई अंबानी के बारे में जानेंगे। अर्ली लाइफ। 28 दिसंबर 1932 को गुजरात के जूनागढ़ में, जूनागढ़ के छोटे से गांव चोरवाड़ में धीरज लाल हीरालाल अंबानी का जन्म हुआ। पिता गोवर्धन भाई अंबानी एक शिक्षक थे। माता जमुना बेन एक सामान्य गृहिणी थी। धीरू भाई के चार भाई बहन और थे। इतने बड़े परिवार का लालन पालन करना अध्यापक गोवर्धन भाई के लिए सरल काम ना था। एक समय ऐसा आया कि आर्थिक परेशानियों की वजह से धीरू भाई को पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी और उनकी स्कूली शिक्षा भी अधूरी रह गई। पिता की मदद करने के लिए धीरू भाई ने छोटे मोटे काम करने शुरू कर दिए। कैरियर। यह उदाहरण की हर एक सफलता के पीछे ढेरों असल, असल, ढेरों असफलताएं छुपी हुई होती हैं। धीरूभाई अंबानी पर एकदम सटीक खड़ी उतरती है। पढ़ाई छोड़ने के बाद पहले पह, पहले पहल धीरू भाई ने फल और नाश्ता बेचने का काम शुरू किया, लेकिन कुछ खास फायदा नहीं हुआ। उन्होंने दिमाग लगाया और गांव के नज़दीक स्थित धार्मिक पर्यटन स्थल गिरनार में पकोड़ा बेचने का काम शुरू कर दिया। यह काम पूरी तरह आने वाले पर्यटक पर निर्भर करता था, जो साल के कुछ समय तो अच्छा चलता था, बाकी समय इसमें कोई लाभ नहीं होता था। धीरू भाई ने इस काम को भी कुछ समय बाद बंद कर दिया। बिजनेस में मिली पहली दो असफलताओं के बाद उनके पिता ने उन्हें नौकरी करने की सलाह दी। धीरू भाई के बड़े भाई रमणीक भाई उन दिनों यमन में नौकरी किया करते थे। उनकी मदद से धीरू भाई को भी यमन जाने का मौका मिला। वहां उन्होंने सेल कंपनी के पेट्रोल पंप पर नौकरी की शुरुआत की और महज दो साल में ही अपनी योग्यता की वजह से प्रबंधक के पद पर पहुंच गए। इस नौकरी के दौरान भी उनका मन इसमें कम और व्यवसाय करने के मौके की तरफ ज़्यादा रहा। उन्होंने उस हर एक संभावना पर इस समय में विचार किया कि किस तरह वे सफल बिजनेसमैन बन सकते हैं। दो छोटी घटनाएं बिजनेस के प्रति उनके जुनून को बयान करती है। यह दोनों घटनाएं उस समय की है जब वे सेल कंपनी में अपनी सेवाएं दे रहे थे। जहां वे काम करते थे वहां काम करने वाला कर्म, कर्मियों को चाय महज 25 पैसे में मिलती थी, लेकिन धीरू भाई पास ही के एक बड़े होटल में चाय पीने जाते थे, जहां चाय के लिए एक रुपया चुकाना पड़ता था। उनसे जब इसका कारण पूछा गया तो उन्होंने बताया कि उस बड़े होटल में बड़े-बड़े व्यापारी आते हैं और बिजनेस के बारे में बता बातें करते हैं।
उन्हें ही सुनने जाता हूँ ताकि व्यापार की बारीकियों को समझ सकूँ। धीरू भाई ने अपने ही तरीके से बिजनेस मैनेजमेंट की शिक्षा ली, जिन्होंने आगे चलकर व्हार्टन और हॉवर्ड्स में हॉवर्ड से पारंपरिक तरीका से डिग्री लेने वाले को नौकरी पर रखा। इसी तरह दूसरी घटना उनकी पारखी नज़र और अवसर भुनाने की क्षमता की और इशारा करती है। हुआ यूँ कि उन उन दिनों में उन दिनों में यमन में चांदी के सिक्कों का प्रचलन था। धीरू भाई को एहसास हुआ कि इन सिक्कों की चांदी का मूल्य सिक्कों के मूल्य से ज़्यादा है और उन्होंने लंदन की एक कंपनी को इन सिक्कों को गलाकर आपूर्ति करने शुरू कर दी। यमन की सरकार को जब एक जब तक इस बात का पता चल चलता चलता वे मोटा मुनाफा कमा चुके थे। ये दोनों घटनाएँ इशारा कर रही थी कि धीरू भाई अंबानी के पास एक सफल बिजनेसमैन बनने के सारे गुण हैं। Challenges and success. Yemen में धीरू भाई का समय बीत रहा था कि वहाँ आज़ादी के लिए लड़ाई शुरू हो गई और ढेरों भारतीयों को यमन छोड़ना पड़ा। इस परेशानी के अलावा आलम में धीरू भाई को भी यमन छोड़ना पड़ा। ईश्वर ने एक सफल बिजनेसमैन बनाने के लिए परिस्थितियाँ गढ़ना शुरू कर दी थी। इस नौकरी के चले जाने के बाद उन्होंने नौकरी की जगह बिजनेस करने का निर्णय लिया, लेकिन व्यवसाय शुरू करने के लिए पैसों की जरूरत थी। धीरू भाई के पास निवेश के लिए बड़ी रकम नहीं थी, इसलिए उन्होंने अपने मामा त्र्यंबकलाल दामणी के साथ मसालों और शक्कर के व्यापार की शुरुआत की। यहीं पर रिलायंस कॉमर्शियल कॉरपोरेशन की नींव पड़ी। इसके बाद रिलायंस ने सूत के कारोबार में प्रवेश किया। यहाँ भी सफलता ने धीरू भाई के कदम चूमे और जल्द ही वे बॉम्बे सूत व्यापार संघ के कर्ता धर्ता बन गए। यह बिजनेस जोखिम से भरा था और उनके मामा को जोखिम पसंद नहीं था, इसलिए जल्द ही दोनों के रास्ते अलग हो गए। इससे रिलायंस पर कोई खास फर्क नहीं पड़ा और 1966 में रिलायंस टेक्सटाइल अस्तित्व में आया। इसी साल रिलायंस ने अहमदाबाद के नरोडा में टेक्सटाइल मिल की स्थापना की। विमल की ब्रांडिंग इस तरह की गई कि जल्द ही हर घर घर में पहचाना जाने लगा और विमल का कपड़ा बड़ा भारतीय नाम का बन, बन, बन गया। विमल दरअसल उनके बड़े भाई रमणीक लाल के बेटे का नाम था। उन्हीं सब संघर्षों के बीच उनका विवाह कोकिला बेन से हुआ, जिसने उन्हें दो बेटे मुकेश और अनिल तथा दो बेटियाँ दीप्ति और नीना हुई। उन्होंने इसके बाद कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और रिलायंस कपड़े के साथ ही पेट्रोलियम और दूरसंचार जैसे कंपनियों के साथ भारत के सबसे बड़ी कंपनी बन गई। इन सब के बीच धीरूभाई अंबानी पर सरकार की नीतियों को प्रभावित करने और नीतियों की कमियों से लाभ कमाने के आरोप भी लगते रहे। उनके और नुस्ली वाडिया के बीच होने वाले बिजनेस घमासान पर भी बहुत कुछ लिखा गया। उनके जीवन से प्रेरित एक फिल्म गुरु बनाई गई, जिसमें अभिषेक बच्चन ने उनकी भूमिका का निर्वाह किया। लगातार बढ़ते बिजनेस के बीच उनका स्वास्थ्य खराब हुआ और 6 जुलाई 2002 को उनकी मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद उनके काम को बढ़ाने उनके बेटे मुकेश अंबानी ने संभाला।
तो ये थी धीरू भाई अंबानी की जीवनी। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।